Hello students, good morning everyone and welcome to the global world. जैसे कि आप सभी को पता है कि हमारे लिए जो प्राइमरी टीचर्स हैं उन सभी के लिए दो बहुत बड़ी दिक्कतें आ रही है। एक तो एज क्राइटेरिया को लेकर, क्योंकि ईयर जो रखा गया है 2022 रखा गया है, और साथ ही यहाँ पर जिनका रिजल्ट, जिनका फाइनल ईयर का रिजल्ट अभी तक नहीं आया है, वो स्टूडेंट अपने फाइनल ईयर की मार्कशीट को कैसे अपलोड कर पाएंगे, राइट। तो यहाँ पर पेपर में कुछ इसी से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन आई है, है ना, तो उसको हम लोग देख लेते हैं, क्योंकि इस तरफ सभी का ध्यान जाएगा। अगर न्यूज़पेपर में कोई भी इंफॉर्मेशन आती है, है ना, तो सभी का फोकस जाएगा और हो सकता है कुछ चेंजेस आपके यहाँ पर किए जाए। तो चलिए, दैनिक भास्कर की ये न्यूज़ है, 17 नवंबर से शुरू होने वाली 18,527 पदों पर प्राइमरी टीचर्स की भर्ती। अब इसमें डिमांड क्या की गई है, क्योंकि आप सभी को पता है कि डीएलएड परीक्षा कोविड के कारण जो है यहाँ पर लेट हो गई थी, जिस कारण यहाँ पर रिजल्ट को होल्ड पर रखा गया है। और साथ ही एमपी टेट के जितने भी टॉपर्स हैं जो क्वालिफाई कर चुके हैं, उनको लग रहा है कि अगर हमने रिजल्ट या हमने फाइनल ईयर की रिजल्ट पब्लिश नहीं किया, नहीं अपलोड किया, तो यहाँ पर उनको दिक्कत आ सकती है, राइट। तो यहाँ पर क्या डिमांड की जा रही है स्टूडेंट्स के द्वारा कि क्वालिफिकेशन पूरी करने की कट ऑफ डेट रिजल्ट आने के बाद जारी की जाए। मतलब जो कट ऑफ निकल कर आएगा आपका, वो जब तक रिजल्ट नहीं आ जाता तब तक उसको होल्ड पर रखा जाए, ठीक है। तो स्टूडेंट्स की यही डिमांड है। देख लेते एक बार इन्फॉर्मेशन क्या आई है। प्रदेश के सरकारी स्कूलों में प्राथमिक शिक्षकों की भर्ती के लिए स्कूल शिक्षा विभाग और जो हमारा जनजातीय विभाग है, 17 नवंबर से, जैसे आप सभी को पता है, गेस्ट टीचर के लिए पोर्टल ओपन हो जाएगा। मतलब उनको अपना एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट वहाँ पर अपलोड करना है। ऐसे में जो डीएलएड है उसकी मार्कशीट यहाँ पर नहीं आई है, है ना। इनका, इन्होंने बताया कि माध्यमिक शिक्षा मंडल की लापरवाही के कारण भर्ती प्रक्रिया में शामिल होने से वो वंचित रह सकते हैं। जिनको प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड द्वारा आयोजित प्राथमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा 2020 में, अ, 2020 में टॉपर्स वाली रैंक मिली है, है ना, तो उनको नियुक्ति मिलने में थोड़ा सा डर है, क्योंकि दोनों विभागों में 18,527 पदों पर भर्ती होगी, तो ऐसे में ये स्टूडेंट बाहर हो जाएंगे, है ना। रीज़न क्या दिया है, दरअसल माध्यमिक शिक्षा मंडल के द्वारा जो डीएलएड सेकेंड ईयर की परीक्षा समय पर नहीं करवाई गई थी, इसलिए उनका रिजल्ट नहीं आ पाया है। उम्मीदवारों का कहना है कि पहले तो 3 महीने से देरी परीक्षा शुरू हुई है और अब इसका रिजल्ट नहीं आ रहा है, इस कारण भर्ती शुरू होने से पहले ही वो बाहर हो जाएंगे। क्योंकि लोक शिक्षण संचालनालय के द्वारा बीते दिनों भर्ती के काउंसलिंग पोर्टल पर एक निर्देशिका अपलोड की गई थी, जिसमें ये शर्त रखी गई थी कि विज्ञापन जारी होने की तारीख तक आपका जो फाइनल ईयर है वो कंप्लीट हो जाना चाहिए और उसका रिजल्ट आ जाना चाहिए, मतलब आपकी क्वालिफिकेशन कंप्लीट हो जाना चाहिए, ठीक है। तो ये इस तरीके से स्टूडेंट को यहाँ पर दिक्कत आ रही है। माध्यमिक शिक्षा मंडल से जो है, अ, माध्यमिक शिक्षा मंडल से की जल्द रिजल्ट जारी करने की मांग, मतलब यहाँ डिमांड की जा रही है कि आप जितना जल्दी हो सके रिजल्ट को पब्लिश करिए और उससे पहले हमारा कट ऑफ नहीं आना चाहिए, ठीक है। तो ये एक एग्जांपल देकर बताया कि एक महिला उम्मीदवार ने बताया कि शिक्षक पात्रता परीक्षा में अनारक्षित वर्ग में उसकी 227 रैंक है और फीमेल स्पेसिफिक में उसको 33 रैंक है, है ना। तो इनको यहाँ पर डर लग रहा है कि अगर इनका रिजल्ट नहीं आता है तो ये यहाँ से बाहर कर दिए जाएंगे, ठीक है। और रीज़न भी बताया गया है आपको यहाँ पर कि परीक्षाएँ क्यों टाली जा रही थी, जून में होनी थी परीक्षा, 28 सितंबर तक वो चली है, तो डेफिनेटली रिजल्ट आने में थोड़ा डिले ये लोग कर रहे हैं। ठीक है, तो यही इन्फॉर्मेशन आप सभी के साथ शेयर करनी थी। आई होप कि इन्फॉर्मेशन आप सभी को पसंद आई हो। और ऐसे आपकी कोई भी दिक्कतें हैं, जैसे अभी एक सबसे बड़ा दिक्कत इसके अलावा एज वाला लग रहा है, इसके अलावा ऐसी कोई परेशानी आ रही है तो ज़रूर से उसको सामने रखिएगा। डेफिनेटली जो मंडल है, है ना, उसका ध्यान इसकी तरफ जाएगा और वो कुछ ना कुछ इसका समाधान ज़रूर से निकालेंगे। और WhatsApp GROUP में जुड़ने के लिए आप मैसेज कर दीजिएगा 8770803840 पर, और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिएगा इसी तरीके की इन्फॉर्मेशन के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.